अगर बहुत सारे सेपल्स हैं बच्चों, मान लो पांच सेपल्स हैं, तो वो पांचों के पांचों सेपल्स हो सकता है आपस में फ्यूज हो या अलग-अलग हो, चाहे फ्यूजन हो चाहे अलग-अलग हो, उनके लिए स्पेसिफिक टर्म्स यूज किए जाते हैं बच्चों। यहाँ पर तीनों सेपल्स आपस में क्या है, फ्यूज्ड है, ठीक है, इसीलिए वर्ड क्या यूज किया है, गेमोसेपलस। यहाँ पर देखो अलग-अलग है। ये कौन सा पेटल है, स्टैंडर्ड पेटल। एक क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि इसका नंबर कितना है बच्चों, एक। ये क्या है, विंग। लॉक्यूल्स का मतलब होता है चैम्बर, घर। यूनी का मतलब वन, एक ही ओवरी है, उसी के अंदर सारे ओव्यूल्स प्रेजेंट है, तो unilocular.
Hello students, welcome back to the RAFTAAR series with Yashika ma'am. और आज हम स्टार्ट करेंगे lecture number 4 of chapter morphology of flowering plants. तो आज इस लेक्चर में बच्चों we gonna talk about the essential and the non essential whorl. हमने चार वर्ल पढ़े हैं बच्चों, दो जो एसेंशियल कहलाते हैं किस रिस्पेक्ट में, जो रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, one is androecium and the other one is gynoecium. Androecium male part होता है, गाइनोशियम फीमेल पार्ट होता है। और दो होते हैं जो Non Essential होते हैं। Non Essential किस रिस्पेक्ट में बोला था, क्योंकि वो रिप्रोडक्शन में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते हैं। One is calyx and one is corolla. तो आज हमें बच्चों उसी दोनों वर्ल्ड्स के बारे में बात करना है। We gonna start with the non essential whorl. तो Non Essential Whorl में हमने पढ़ा था दो, कैलिक्स एंड कोरोला। बट बच्चों जब कैलिक्स एंड कोरोला डिस्टिंक्ट नहीं होता है तब हम उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं पेरियंथ। तो पेरियंथ भी किसके अंडर आएगा, पेरियंथ भी आएगा हमारा Non Essential Whorl के अंडर में। ठीक है, तो एक एक करके लिखते हैं बच्चों। सबसे पहले हम लिखेंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे calyx, next is corolla and the third one is perianth. So calyx की बेसिक यूनिट क्या होती है, we have already discussed. Flower जब पढ़ रहे थे तो कैलिक्स की बेसिक यूनिट होती है बच्चों सेपल। सेपल। कैलिक्स का काम क्या होता है, कैलिक्स जनरली आपने देखा होगा रोज के फ्लावर में ग्रीन कलर की चीज लगी होती है, that is colour क्या हो जाएगा, ग्रीन। काम क्या होता है बच्चों इनका, काम होता है इनका प्रोटेक्शन करना। क्या काम है इनका, प्रोटेक्शन करना। ठीक है, अब अगर बहुत सारे सेपल्स हैं बच्चों, मान लो पांच सेपल्स हैं, तो वो पांचों के पांचों सेपल्स हो सकता है आपस में फ्यूज हो या अलग-अलग हो, चाहे फ्यूजन हो चाहे अलग-अलग हो, उनके लिए स्पेसिफिक टर्म्स यूज किए जाते हैं बच्चों, तो वो पढ़ेंगे। For example, if sepals are free, अगर सेपल्स फ्री हैं मतलब फ्यूज नहीं है, तो हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं पॉलीसेपलस। क्या वर्ड इस्तेमाल करते हैं बच्चों, पॉलीसेपलस।
और इसका सिंबल क्या होता है बच्चों? पॉलीसेपलस लिखोगे कैसे? जैसे आपको कोई भी चीज होती है तो हमने साथ साथ फॉर्मूला भी लिखने की कोशिश की थी, है ना। तो पॉलीसेपलस को हम लिखते क्या है? कैलिक्स का सिंबल क्या होता है बच्चों? कैलिक्स का सिंबल होता है के, ठीक है। तो हम इसको लिखते हैं के, ठीक है। नीचे लिखेंगे एन, और एन को किसी ब्रैकेट के अंदर बंद नहीं करेंगे। एन क्या डिनोट करता है बच्चों? एन डिनोट करता है number of basic unit, number of basic unit. अगर मान लो पाँच सेपल्स हैं तो हम लिखेंगे के फाइव और कोई भी ब्रैकेट नहीं लगाएँगे। अगर ब्रैकेट नहीं लगा है तो समझ जाना पाँचों के पाँचों सेपल्स आपस में फ्यूज्ड नहीं है, अलग-अलग हैं, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है बच्चों? दूसरी कंडीशन है कि सेपल्स क्या हो सकते हैं, आपस में जुड़े हुए हो सकते हैं। तो हम लिखेंगे इफ सेपल्स आर फ्यूज्ड, अगर फ्यूज्ड वर्ड नहीं मिले तो यूनाइटेड वर्ड खोजना। तो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? उस कंडीशन को हम बोलते हैं गैमोसेपलस। क्या बोलते हैं बच्चों? गैमोसेपलस। गैमोसेपलस का मतलब है कि सारे के सारे सेपल्स आपस में फ्यूज्ड हैं। तो जैसे कैसे लिखेंगे इस-, इसका फॉर्मूला कैसे होगा? के एन और ब्रैकेट के अंदर बंद, ठीक है। मान लो अगर पाँच सेपल्स हैं और पाँचों के पाँचों फ्यूज्ड है तो ब्रैकेट के अंदर बंद कर देंगे। अगर ब्रैकेट लगा हुआ है तो समझ जाना कि वो फ्यूज्ड कंडीशन दिखा रहा है। दैट मीन्स अगर गैमो वर्ड लगा होगा तो दैट मीन्स जो यूनिट है वो सारी की सारी क्या है, फ्यूज्ड है। और अगर पॉली वर्ड लगा होगा तो समझ जाना वो यूनिट क्या है, सारी की सारी फ्री है, ठीक है। जैसे मैं आपको एक डायग्राम दिखाती हूँ बच्चों, just a second, I will show you the diagram of polysepalous. एक सेकेंड वेट करना बच्चों, just a second, I will show you the diagram of polysepalous and gamosepalous. तो थोड़ा और क्लियर हो जाएगा, थोड़ा और क्लियर हो जाएगा क्योंकि MORPHOLOGY है ना बच्चों। एक सेकेंड वेट करो। ओके, सो ये डायग्राम देखो बच्चों, इसमें आप, हम देखेंगे इसमें क्या चीज सीखेंगे, फ्री कंडीशन और फ्यूज्ड कंडीशन। फ्री को हम क्या बोलते हैं, पॉली, फ्यूज्ड को हम बोलते हैं गैमो, है ना। तो ये देखो ये सेपल्स है, आपको बाहर से देखो पीछे भी होंगे बट हमें दिख नहीं रहे, तो अभी जो बाहर से दिख रहे हैं हम उन पे फोकस करते हैं। ये एक दिखाई दे रहा है, ये दूसरा, ये तीसरा। यहाँ पर सेपल्स दिखाई दे रहे हैं एक दो तीन, जो बाहर से आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, क्योंकि टू डी फिगर है। तो आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर तीनों सेपल्स आपस में क्या है, फ्यूज्ड है, ठीक है, इसीलिए वर्ड क्या यूज किया है, गैमोसेपलस। यहाँ पर देखो अलग अलग है, देखो यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर ऐसे जुड़े हुए नहीं है ऊपर से, यहाँ भी ऊपर से जुड़े हुए नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं फ्री, इसको हम बोलते हैं पॉलीसेपलस कंडीशन। तो हमने वो देख ली।
है ना। और आपने ये भी देखा होगा बच्चों कि सेप, देखो सेपल्स जो होते हैं ना, आपने देखा होगा फ्लावर तक होते हैं, बाद फ्रूट जब कन्वर्ट, जब ओवरी फ्रूट में कन्वर्ट होती है तो जनरली नहीं प्रेजेंट होते। तो ये जो कैलिक्स है ना झड़ जाते हैं। एक तो झड़ते हैं जब फ्लावर खुलता है तो झड़ सकते हैं, दूसरा जब फर्टिलाइजेशन होती है तो झड़ जाते हैं। बट किसी किसी फ्रूट्स में आपने देखा होगा लगे रहते हैं, झड़ते ही नहीं है। प्रोमिनेंटली आपको टमाटर में दिखता है वो ग्रीन कलर का, that is what, that is calyx only, sepals ही तो है, ब्रिंजल, चिली, ठीक है। तो इनमें परसिस्टेंट कैलिक्स मिलता है। क्या मिलता है बच्चों? परसिस्टेंट कैलिक्स। तो हम लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे? Persistent calyx, persistent calyx are present in tomato, brinjal and chilli, tomato, brinjal and chilli, ठीक है। तो हमने कैलिक्स पढ़ लिया बच्चों। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कोरोला। क्या पढ़ने वाले हैं? कोरोला के बारे में, ठीक है। तो कोरोला हमें पता है उसकी बेसिक यूनिट क्या होती है बच्चों? कोरोला की बेसिक यूनिट होती है पेटल। तो चलो लिखते हैं कोरोला, ठीक है, कोरोला। कोरोला की basic unit is petal, basic unit है इसकी पेटल। कोरोला कितने कलरफुल्स होते हैं ना, आपको पता है पेटल कितने कलरफुल होते हैं। तो कलरफुल क्यों होते हैं? क्योंकि ये अट्रैक्ट करते हैं पॉलिनेटिंग एजेंट्स को। किस पर्पस के लिए? पॉलिनेशन के लिए। क्योंकि पॉलिनेटिंग एजेंट्स अगर आएँगे नहीं, पॉलिनेशन नहीं होगा, पॉलिनेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फ्रूट नहीं बनेगा, सीड नहीं बनेगा, ठीक है। तो इनका काम है attract, to attract pollinating agents. यहाँ पर भी बच्चों यही सारी चीजें पढ़नी है कि अगर पांच, पांच पेटल्स है, बहुत सारे पेटल्स है, तो फ्यूज भी हो सकते हैं, फ्री भी हो सकते हैं। तो गैमो और पॉलीवर्ड यहाँ पे भी इस्तेमाल होगा, बस बेसिक यूनिट बदल जाएगी। जैसे, जैसे बच्चों अगर petals, if petals are free, तो वर्ड क्या यूज करूँगी मैं? फ्री के लिए वर्ड क्या यूज करते हैं? पॉली। और पॉली के आगे लगा दूँगी इसकी बेसिक यूनिट। बेसिक यूनिट क्या होती है? पेटल। तो मैं लिखूँगी इसको पॉलीपेटलस, ठीक है, पॉलीपेटलस। और इसका फॉर्मूला कैसे लिखूँगी? इसको लिखते हैं सी, ठीक है। पॉलीपेटलस कंडीशन दिखाने के लिए मैं लिखूँगी सी एन, कोई ब्रैकेट नहीं होगा। मान लो पाँच पेटल्स हैं, पाँचों के पाँचों पेटल्स आपस में फ्यूज नहीं है, तो मैं सिर्फ पाँच लिख करके छोड़ दूँगी, कोई ब्रैकेट नहीं लगाऊँगी। ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला है पॉलीपेटलस कंडीशन को लिखने का, है ना। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है? दूसरी कंडीशन हो सकती है if petals are, if petals are fused या यूनाइटेड, तो मैं इसको क्या बोलूँगी बच्चों? मैं इसको बोलूँगी पॉली सॉरी पॉली नहीं, फ्यूज के लिए वर्ड क्या लगता है? फ्यूज के लिए वर्ड लगता है गैमो। इसको मैं बोलूँगी गैमो, आगे लगा दूँगी बेसिक यूनिट पेटलस, गैमो पेटलस, ठीक है। इसको कैसे लिखूँगी मैं? इसको लिखूँगी बच्चों सी एन ब्रैकेट के अंदर बंद। मान लो पाँच पेटल्स हैं, ऐसे लिखूँगी और ब्रैकेट के अंदर बंद कर दूँगी। तो यहाँ पर एन का मतलब क्या है? यहाँ पर भी एन का मतलब क्या है? बेसिक यूनिट। और कोरोला की बेसिक यूनिट क्या होती है बच्चों? कोरोला की बेसिक यूनिट होती है पेटल। यहाँ पर बेसिक यूनिट का मतलब क्या था? सेपल। क्लियर है बच्चों? ओके, नेक्स्ट है पेरियंथ। पेरियंथ हम कब बोलते हैं बच्चों? पेरियंथ हम बोलते हैं when calyx and corolla and corolla are not distinct. जैसे लिली का अगर फ्लावर देखा होगा ना बच्चों, तो आप डिस्टिंक्ट नहीं कर पाओगे कैलिक्स और कोरोला, ठीक है, एक ही जैसे, मतलब उस लगता है एक ही यूनिट है, तब हम उसको क्या बोलते हैं? पेरियंथ। क्या बोलते हैं बच्चों? पेरियंथ। तो जब पेरियंथ होता है ना, तो इसकी क्या बेसिक यूनिट होती है? इसकी बेसिक यूनिट होती है टेपल, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर टेपल्स बहुत सारे हैं तो फ्यूजन और फ्री की बात करोगे, ठीक है। जैसे if tepals are free, if tepals are free, तो देखो फ्री के लिए वर्ड वही आएगा पॉली, आगे बेसिक यूनिट बदल जाएगा, तो इसको लिखोगे पॉली टेपलस, ठीक है, पॉली टेपलस। लिखने का तरीका भी वैसे ही होगा, ठीक है। पेरियंथ है तो पी लिखोगे और नीचे लिखोगे एन, एन का मतलब number of basic unit, N का मतलब नंबर ऑफ बेसिक यूनिट। और यहाँ पर बेसिक यूनिट क्या है बच्चों? यहाँ पर एक सेकेंड, जस्ट सेकेंड, यहाँ पर बेसिक यूनिट क्या है? यहाँ पर बेसिक यूनिट है टेपल, ठीक है। तो अगर मान लो पाँच टेपल है, पाँचों के पाँचों फ्री हैं, तो लिखोगे पी और नीचे पाँच। ओके, नेक्स्ट दूसरी क्या कंडीशन हो सकती है? If tepals are fused, if tepals are fused या यूनाइटेड, तो वर्ड क्या आएगा बच्चों? गैमो। गैमो का मतलब फ्यूज्ड, आगे लिख दोगे basic unit that is tepalous, तो हम वर्ड क्या बोलेंगे? गैमो टेपलस, है ना। और इसको कैसे लिखेंगे? पी एन ब्रैकेट में, मान लो पाँच टेपल है, पाँच ब्रैकेट में, है ना। इसका एग्जाम्पल होता है लिली, ठीक है, आगे आप पढ़ोगे लिलिएसी फैमिली में। जिस तरीके से हमने सेपल्स का समझा था वो पेटल्स का भी समझ लो। ये देखो यहाँ पर आपको पेटल्स कितने दिखाई दे रहे हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच। इन दोनों में फर्क क्या है? यहाँ के पेटल्स कैसे हैं? फ्री हैं, इसीलिए वर्ड क्या लगा हुआ है? पॉलीपेटलस। यहाँ के देखो पेटल्स आपस में क्या है? फ्यूज्ड हैं, इसीलिए वर्ड क्या लगा हुआ है? गैमोपेटलस। तो गैमो वर्ड हमेशा फ्यूज्ड के लिए, पॉली वर्ड हमेशा फ्री के लिए। बाकी basic unit you can change, ठीक है। तो ये है बच्चों किसके बारे में? Non Essential Whorl के बारे में। अब हम पढ़ेंगे कि जो सेपल्स और पेटल्स होते हैं ना, उनकी अरेंजमेंट होती है। उस अरेंजमेंट को क्या बोलते हैं बच्चों? उस अरेंजमेंट को बोलते हैं एस्टिवेशन। तो एस्टिवेशन क्या होता है? Aestivation is arrangement of, arrangement of sepals और पेटल्स, ठीक है। इसके बच्चों हमें पढ़ने हैं, देखो आप डायग्राम देख सकते हो, जो एनसीईआरटी के डायग्राम्स हैं, एनसीईआरटी हमें चार टाइप्स ऑफ एस्टिवेशन पढ़ाती है। Number one, the very first type is volvate aestivation. कौन सा एस्टिवेशन बच्चों? Volvate aestivation. वॉल्वेट एस्टिवेशन क्या होता है मैं लिख देती हूँ, आपको डायग्राम दिखा दूंगी। वॉल्वेट एस्टिवेशन होता है margins do not overlap, margins do not overlap. और इसका एग्जाम्पल जो एनसीईआरटी लिखती है दैट इज कैलोट्रोपिस। बट हमें हेल्प लेनी पड़ेगी डायग्राम की। तो डायग्राम देखो बच्चों, ये है, ये एक फ्लावर है। आप फ्लावर में देखो इनकी ये मार्जिन्स है, तो क्या मार्जिन्स आपस में ओवरलैप कर रही हैं? ओवरलैप कर रही हैं? नहीं। अगर मैं इसको ड्रॉ करूंगी तो ये देखो, ये सारी की सारी पेटल्स की मार्जिन है, ये इधर वाली मार्जिन, ये दूसरी, इस पेटल की एक मार्जिन ये, एक मार्जिन ये, इस पेटल की एक मार्जिन ये, एक मार्जिन ये, इस पेटल की एक मार्जिन ये, एक मार्जिन ये। तो आप खुद देखो margins of the petals they are not overlapping each other. So when they do not overlap each other, इस एस्टिवेशन को हम क्या बोलते हैं? इस एस्टिवेशन को हम बोलते हैं वॉल्वेट, ठीक है। तो जब आप कॉपी में ड्रॉ करोगे बच्चों तो वॉल्वेट ये ड्रॉ करोगे, ठीक है, वॉल्वेट वाला ये ड्रॉ करोगे, ठीक है। नेक्स्ट है, चलो बन, बना भी लेते हैं साथ ही साथ, तुम लोग के लिए इजी हो जाएगा ऐसे बनाना। जब मार्जिन्स ओवरलैप नहीं करते इसको बोलते हैं वॉल्वेट। नेक्स्ट जो टाइप होता है बच्चों, next type of aestivation is twisted. कभी कभी ट्विस्टेड नहीं दिया होता तो कॉन्टॉर्टेड बहुत होता है। कॉन्टॉर्टेड का मतलब ही होता है ट्विस्टेड, ठीक है। गुड़हल सबने देखा होगा, तो गुड़हल में क्या होता है बच्चों, ओवरलैपिंग प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो हम इसमें लिखेंगे margins overlap, margins overlap in regular fashion, और वो भी एक पैटर्न में, रेगुलर फैशन। रेगुलर फैशन का मतलब क्या है, देखो ड्रॉ करते हैं, एक अन, देखो एक बाहर की तरफ, सॉरी ये देखो एक सेकेंड, एक पूरा बनाने दो, ये देखो एक दो तीन, एक सेकेंड यहाँ गड़बड़ हुआ है हमसे, ये देखो बच्चों, आप खुद देखो, इसमें जो ओवरलैपिंग है, ओवरलैपिंग तो आपको दिखाई दे रही है, बट एक रेगुलर फैशन है। ये मार्जिन अंदर, ये मार्जिन बाहर, ये मार्जिन अंदर, ये मार्जिन बाहर, ये मार्जिन अंदर, ये मार्जिन बाहर, ये मार्जिन अंदर, ये मार्जिन बाहर। ये पैटर्न एक पेटल के साथ नहीं है, सारे पेटल के साथ है। तो यहाँ पर ओवरलैपिंग तो प्रेजेंट है, बट वो भी एक रेगुलर फैशन में। और ऐसा किसमें होता है? ऐसा होता है चाइना रोज में, कॉटन में और लेडी फिंगर में। ठीक है, इसका देखो डायग्राम भी दिया हुआ है एनसीईआरटी ने। देखो ये गुड़हल का फ्लावर है, ठीक है, इस तरीके का गुड़हल का फ्लावर होता है। तो एक बाहर एक अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर, बाहर अंदर, ठीक है, एक बाहर मार्जिन एक अंदर मार्जिन। तो देखो ends are overlapping that too in a regular fashion. तो इसको हम बोलते हैं this one is what, this one is twisted aestivation. क्या है ये? This is twisted aestivation. ठीक है, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे बच्चों थर्ड टाइप। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे third type, that is imbricate aestivation. Imbricate aestivation, imbricate aestivation में भी ओवरलैपिंग है, बट इनमें ट्विस्टेड की तरह रेगुलर फैशन नहीं है। तो हम इसमें लिखेंगे overlapping present, overlapping present but not in regular manner, repeatedly वही पैटर्न फॉलो नहीं होगा। और इसका एग्जाम्पल है कैशिया और गुलमोहर। ठीक है, ये देखो डायग्राम देखो, यहाँ पर ये देखो दोनों मार्जिन्स क्या है, अंदर की तरफ है, इनर। ठीक है, यहाँ पर ये बाहर की तरफ, ये अंदर की तरफ, दिस इज, यहाँ पर आउटर भी है इनर भी है। यहाँ पर दोनों तरफ से ये क्या है, बाहर की तरफ है, मतलब ओवरलैप कर रहा है। यहाँ पर ये अंदर, ये बाहर, ठीक है, ये अंदर, ये बाहर, ठीक है। तो यहाँ पर रेगुलर फैशन नहीं है। तो इसको कैसे ड्रॉ करेंगे, ये देखो, ये देखो ऐसे ड्रॉ करेंगे। ये देखो जैसे यहाँ पर बना हुआ था ना, पहले तो दोनों अंदर की तरफ कर दो, ये दोनों अंदर की तरफ कर दो, फिर एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर, और यहाँ से ये एक पूरा का पूरा बाहर। देखो 1 2 3 4 5, 5 है। ये पूरा का पूरा अंदर है, ये बाहर अंदर, ये बाहर अंदर, ये बाहर अंदर, और ये पूरा का पूरा बाहर। इसको हम बोलते हैं इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन। ठीक है, ये थर्ड टाइप था। ठीक है, फोर्थ टाइप होता है बच्चों वेक्सिलरी। फोर्थ टाइप होता है वेक्सिलरी एस्टिवेशन।
Vexillary aestivation. Vexillary aestivation में क्या होता है, ध्यान से सुनना। ये देखो ड्रॉ करते हैं, ये एक बड़ा सा पेटल होता है जिसको हम बोलते हैं वेक्सिलम। क्या बोलते हैं बच्चों? वेक्सिलम, या इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड। ठीक है, ये सबसे बड़ा पेटल होता है, हम इसको बोलते हैं लॉन्गेस्ट पेटल। क्या बोलते हैं बच्चों? इसको बोलते हैं longest petal. This is longest. कितना है, कितना ड्रॉ किया है? एक। ठीक है, वन इन नंबर। तो जब वन इन नंबर में है तो फ्यूजन और फ्री की बात हम नहीं करेंगे बच्चों। ठीक है, दूसरा जो पेटल होता है वो इनके ऐसे साइड में मौजूद होता है, ऐसे। ठीक है, इनको बोलते हैं हम, इन, इनको बोलते हैं हम विंग, विंग और एले, विंग और एले। ये साइड में दिख रहे हैं इसलिए इनको क्या बोलते हैं हम? लेटरल पेटल। क्या बोलते हैं? Lateral petal. कितने दिखाई दे रहे हैं? दो इन नंबर। ठीक है, अलग अलग हैं तो क्या लिखोगे? फ्री लिखोगे। ठीक है, कैसे फ्री है? फिर दो पेटल्स होते हैं बच्चों और, पर ये दोनों पेटल्स नीचे से जुड़े होते हैं, ये फ्यूजन दिखा रहा है। ठीक है, और इन पेटल्स को हम क्या बोलते हैं? इन पेटल्स को हम बोलते हैं कील। क्या बोलते हैं बच्चों? कील। कील सबसे छोटा पेटल है, it is the smallest petal, smallest petal. कितने नंबर में है? ये दो नंबर में, एक ये है एक ये है, टू इन नंबर। ठीक है, और दोनों क्या है? फ्यूज्ड है, तो हम लिखेंगे इसको फ्यूज्ड। क्या लिखेंगे बच्चों? फ्यूज्ड लिखेंगे। ठीक है, तो इसको लिखने का एक स्पेसिफिक फॉर्मूला होता है, और वो फॉर्मूला क्या होता है? C one plus two plus two. C किसके लिए है? कोरोला। ठीक है, और ये one plus two plus two क्या है? पेटल्स के नंबर है। ये कौन सा पेटल है? स्टैंडर्ड पेटल। एक क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि इसका नंबर कितना है बच्चों? एक। ये क्या है? विंग। इसको दो क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि दो हैं। ब्रैकेट के अंदर क्यों नहीं बंद किया? क्योंकि फ्री होते हैं। ठीक है, ये दो किसके बारे में है? कील के बारे में। इनको ब्रैकेट के अंदर बंद क्यों रखा हुआ है? क्योंकि ये दोनों कील क्या होते हैं? फ्यूज्ड होते हैं। और ये किस फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? ये कौन सी फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बच्चों? ये फेबेसी फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, ये वाला एस्टिवेशन। ठीक है, ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, और इसलिए एग्जाम्पल में एनसीईआरटी ने सिर्फ पी और बीन लिखा हुआ है। ठीक है, पी और बीन दोनों फेबेसी फैमिली को बिलोंग करते हैं, बट इन केस अगर पी और बी ना दिए जाएँ ऑप्शन में और कोई एग्जाम्पल फेबेसी का आ जाए तो फेबेसी पूरी फैमिली पढ़नी होती है, तो जो एग्जाम्पल इसके अंदर पढ़ोगे they will show which kind of aestivation, vexillary aestivation. कैसा एस्टिवेशन शो करेंगे बच्चों? वो, वो शो करेंगे वेक्सिलरी एस्टिवेशन। ठीक है, ओके।
और एक और चीज बच्चों, एक और चीज, क्योंकि जो वैक्सिलम है या जिनको स्टैंडर्ड बोल रहे हैं, ये पोस्टीरियर साइड में प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इनको पोस्टीरियर पेटल बोलते हैं, पोस्टीरियर पेटल बोलते हैं। विंग लेटरल प्रेजेंट होता है इसलिए इसको लेटरल पेटल बोलते हैं, और कील एंटीरियर साइड प्रेजेंट होता है इसलिए हम इसको एंटीरियर पेटल बोलते हैं। ठीक है, तो ये चार एस्टिवेशंस हमें याद रखना है बच्चों। ये देखो, आप देख सकते हो ये फ्लावर है, तो आप देखो ये फ्लावर में ये वाला जो है that is standard, ये जो साइड में दो हैं ये कौन से हैं, विंग, और ये दो देखो यहाँ से फ्यूज्ड है तो ये क्या बन गया, कील बन गया। इसी को हम इस तरीके से ड्रॉ करते हैं। ठीक है, ये थ्री डी में दिखाया, ये टू डी में दिखाया एस्टिवेशन। ओके, सो ये हो गया एस्टिवेशन। तो हमने Non Essential Whorl कवर कर लिया है। अब हम पढ़ेंगे एसेंशियल वोल, जिसको फर्टाइल भी बोलते हैं और नेसेसरी भी बोलते हैं because they are directly involve in reproduction. तो इसमें सबसे पहले जो हम पार्ट कवर करेंगे बच्चों दैट इज एंड्रोशियम। क्या है बच्चों वो? एंड्रोशियम। तो एंड्रोशियम का जो सिंबल होता है दैट इज ए। अच्छा, आप सोच रहे हो कि मैम आप हर जगह फॉर्मूला बता रहे हो, एस्टिवेशन का कोई फॉर्मूला नहीं बता रहे। एस्टिवेशन को फॉर्मूला के थ्रू प्रेजेंट नहीं किया जा सकता, सिर्फ एक ही जगह पर फॉर्मूला लिखा है, वो है वेक्सिलरी एस्टिवेशन में। सिर्फ यहाँ इसको हम दिखा सकते हैं वेक्सिलरी एस्टिवेशन को फॉर्मूला के थ्रू, और हम नहीं दिखा सकते, इसलिए यहाँ पर नहीं बनाया है। ठीक है, इसके लिए तुम्हें इस तरीके के डायग्राम्स की जरूरत पड़ती है और ये बनते हैं फ्लोरल डायग्राम्स में। I will let you know जब आगे पढ़ोगे। नेक्स्ट है एंड्रोशियम। एंड्रोशियम का सिंबल क्या होता है? ए। एंड्रोशियम मेल सेक्स ऑर्गन है, या तुम कह सकते हो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, क्योंकि ये बनाता है मेल गैमीट। ठीक है, ठीक है, इसकी बेसिक यूनिट क्या होती है बच्चों? इसकी बेसिक यूनिट एक को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं, हम बोलते हैं बच्चों स्टेमन। क्या बोलते हैं? स्टेमन। तो स्टेमन कैसा दिखता है बच्चों? स्टेमन दिखता है इस तरीके से, इस तरीके से दिखता है। टू डी डायग्राम अपना बनाए अपने हाथों से तो इस तरीके का दिखाई देगा। ठीक है, this entire thing is what? This entire thing is stamen. इस स्टेमन के दो हिस्से हैं, ये जो दो गोले गोले स्ट्रक्चर हैं इनको हम क्या बोलते हैं? एंथर। और ये जो इसकी डंडी है इसको हम बोलते हैं फिलामेंट। तो स्टेमन के पास इस पूरे स्ट्रक्चर को स्टेमन बोलते हैं, ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर उनको एंड्रोशियम बोलते हैं। और इसमें दो पार्ट है, एक एंथर एक फिलामेंट। ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे बच्चों, इस एंथर में एक लोब ये है, दूसरा लोब ये है, तो कितने लोब हो गया? ये हो गया है बाई लोब्ड स्ट्रक्चर, इसलिए एंथर को बाई लोब्ड बोलते हैं।
एक लोब के अंदर, मान लो ये एक लोब है, एक लोब के अंदर दो थीका है, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम, बाईथीकस बोलते हैं, या इसको क्या बोलते हैं, डाईथीकस बोलते हैं। अब तुम सोच रहे होगे कि मैम अगर एक लोब में दो थीका है तो दो लोब में चार हो गया, तो टोटल टेट्राथीकस बोलना चाहिए था, बिल्कुल बोलना चाहिए था, बट एनसीईआरटी बहुत स्मार्ट है और एनसीईआरटी एक लोब के रिस्पेक्ट में बताती है, इसीलिए हमने बाईथीकस लिखा है। तो हम भी थोड़ा स्मार्ट बनेंगे और ब्रैकेट में लिखेंगे कि ये बाईथीकस किस रिस्पेक्ट में बोला हुआ है, एक लोब में, ठीक है, एक लोब के रिस्पेक्ट में। So each lobe has two theca, एक लोब के रिस्पेक्ट में ये डिफाइन किया गया है, ठीक है। तो इसी के अंदर बच्चों, इसी के अंदर स्पोरेंजिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अगर चार थीका है तो कितने स्पोरेंजिया होंगे, चार स्पोरेंजिया, ठीक है, कितने होंगे, चार स्पोरेंजिया। इनको हम बोलते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम। और यही किसकी तरह बिहेव करते हैं बच्चों, ये क्लास ट्वेल्थ में पढ़ोगे, they gonna behave as pollen sacs. और पॉलन सैक्स मतलब पॉलन का झोला, सैक्स मतलब बैग, ठीक है। तो इसके अंदर क्या बनेंगे, इसके अंदर बनते हैं पॉलन ग्रेन्स, ठीक है, प्लांट किंगडम में पढ़ोगे। और पॉलन ग्रेन्स ही फिर आगे जाकर के बनाते हैं मेल गैमीट्स। तो देखो इस मेल सेक्स ऑर्गन ने क्या किया है, आगे जाकर के बनाएँगे ये मेल गैमीट्स, ठीक है। अब कभी कभार स्टेमेन गैमीट नहीं बनाता, ऐसे स्टेमेन को हम स्टराइल स्टेमेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्टराइल स्टेमेन। और स्टराइल स्टेमेन को क्या बोला जाता है स्पेसिफिकली, उसको बोला जाता है स्टेमिनोड। स्टेमिनोड। तो स्टेमिनोड का एक एग्जाम्पल याद रखना, ये कहाँ पर मिलता है, एक एग्जाम्पल है कैशिया। कैशिया में स्टराइल स्टेमेन्स मिलते हैं बच्चों। कैशिया एक प्लांट का नाम है, ठीक है, कैशिया एक प्लांट का नाम है। इन प्लांट्स में स्टेमन स्टराइल हो जाता है और स्टेमन स्टराइल स्टेमन को क्या बोला जाता है, स्टेमिनोड, ठीक है। तो ये हो गया हमारे स्टेमन के बारे में। अच्छा, जैसे हमने पेटल्स और सेपल्स के लिए फ्यूजन आपस में जुड़े हुए हैं या अलग-अलग हैं, यहाँ पर भी हम वही चीज पढ़ेंगे। अगर बहुत सारे स्टेमन्स हैं तो हो सकता है वो आपस में जुड़े हो, बट यहाँ पर अलग तरीके से पढ़ना है। हम पढ़ेंगे cohesion of stamens and adhesion of stamens. Cohesion and adhesion. Cohesion और एडहेशन अब पढ़ाने से पहले मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि कोहेजन और एडहेशन का मतलब क्या है बच्चों, what is the meaning of cohesion and adhesion. देखो, कोहेजन और एडहेशन का मतलब होता है चिपकना, है ना, बिल्कुल मतलब होता है चिपकना। ये देखो, अगर ये पानी का बीकर है, ठीक है, तो इस बीकर में बहुत सारे वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, तो वाटर के मॉलिक्यूल्स है सारे के सारे, तो सारे के सारे सेम चीज है। तो पानी और पानी के बीच में जो फोर्स होता है उसको बोलते हैं कोहेसिव फोर्स।
कोहेसिव। कोहेजन वर्ड किसके बीच में आता है? सेम के बीच में आता है। सेम चीजें चिपके तो कोहेजन, दो डिफरेंट चीजें चिपके तो एडहेशन। जैसे मान लो वाटर और इस बीकर के वॉल के बीच में जो अट्रैक्शन है that is adhesion, that is adhesion. तो एडहेशन क्यों है? क्योंकि पानी अलग चीज है और बीकर का वॉल एक अलग चीज है, ठीक है। तो याद रखना एडहेशन सिमिलर यूनिट्स में चिपकना, कोहेजन सॉरी एडहेशन दो डिफरेंट यूनिट्स में चिपकना और कोहेजन सेम में चिपकना। अगर स्टेमन आपस में चिपके पड़े हैं तो वर्ड इस्तेमाल करेंगे कोहेजन ऑफ स्टेमन। अगर स्टेमन दूसरे वॉल से चिपके हुए हैं, चाहे कोरोला से, चाहे कैलिक्स से, चाहे गाइनोशियम से, तब हम वर्ड इस्तेमाल करेंगे एडहेशन, ठीक है। Hope this thing is clear बच्चों। और ये फोर्सेस आप और भी जगह पर पढ़ते हो आई गेस फिजिक्स केमिस्ट्री में, कोहेसिव फोर्सेस एंड एडहेसिव मतलब वही है, ठीक है। तो आओ चलो पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एडहेशन ऑफ स्टेमन। किसकी बात करेंगे बच्चों? एडहेशन ऑफ स्टेमन्स की। एडहेशन ऑफ स्टेमन्स। तो एडहेशन ऑफ स्टेमन्स में, एडहेशन ऑफ स्टेमन्स में क्या आएगा देखना ध्यान से, ठीक है। एडहेशन ऑफ स्टेमन्स में हम दो चीजें पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे हम एपीपेटलस कंडीशन और एक हम पढ़ेंगे एपीफाइलस और एपीटेपलस कंडीशन। ध्यान से सुनते जाना, मैं डायग्राम दिखा करके आपको समझा दूंगी। एपीपेटलस कंडीशन कब बोला जाता है? जब androecium is attached to, if androecium is attached to petal, और पेटल की यूनिट क्या होती है बच्चों? मतलब पेटल का Whorl क्या है? कोरोला। तो जब एंड्रोशियम कोरोला से चिपका पड़ा रहे तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं एपीपेटलस। टेपल किसका होता है? पेरियंथ। तो हम क्या लिखेंगे इसको? When androecium, androecium is attached to tepal, मतलब पेरियंथ, ठीक है। उस कंडीशन को क्या बोलते हैं? एपीटेपलस। अब मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ, ठीक है। ये डायग्राम है, यहाँ पे स्पेलिंग गलत है, इसको नहीं लिखना है, ठीक है। मैंने पिछले स्लाइड में लिख लिया है एडहेशन, ठीक है। अब ये देखो आपको समझ में आ जाएगा। ये देखो ये क्या है बच्चों, ये जो बाइलोब स्ट्रक्चर है ये हमारा स्टेमन है, ठीक है, ये पूरा का पूरा क्या है बच्चों, ये बाइलोब स्ट्रक्चर एंथर, ये डंडी क्या है, फिलामेंट। ओवरऑल इसको क्या बोलते हैं, स्टेमन। स्टेमन किसका यूनिट है, मतलब वर्ल का नाम क्या है, एंड्रोशियम। अब ये देखो ये क्या है, कोरोला। कोरोला की बेसिक यूनिट क्या होती है, पेटल, है ना। तो आप खुद देखो जब एंड्रोशियम पेटल से जुड़ा हुआ है, देखो यहाँ पर ये जुड़ा हुआ है, इसकी डंडी आकर के पेटल से मिल रही है, तो इस कंडीशन को क्या बोला जाता है बच्चों, इस कंडीशन को एपीपेटलस बोला जाता है। इसको दिखाते कैसे हैं, ये एंड्रोशियम है, ठीक है, और ये कोरोला है। कोरोला का सिंबल क्या होता है, सी, ठीक है। तो जब एंड्रोशियम कोरोला से जुड़ा हो, या कह सकते हो जब स्टेमन पेटल से जुड़ा हो, तो ऊपर ऐसा एक कैप लाइक स्ट्रक्चर दिखाते हैं। अगर ये कैप लाइक स्ट्रक्चर बना है ना, तो समझ जाना ये इन दोनों के बीच में एसोसिएशन दिखा रहा है, ठीक है। और ये एसोसिएशन दो डिफरेंट वर्ल्ड्स के बीच में, एक एंड्रोशियम है एक कोरोला, इसीलिए वर्ड क्या यूज किया हमने, एडहेशन यूज किया है। अब तुम सोच रहे होगे कि मैम मैं ऐसे नहीं लिख सकती इसको या लिख सकता इसको, नहीं बच्चों, तुम्हें ऐसे ही लिखना है क्योंकि फ्लोरल फॉर्मूला का लिखने का तरीका होता है, ठीक है। हम फ्लोरल फॉर्मूला लिखते हैं बाहर से अंदर की तरफ, तो बाहर क्या होता है, कैलिक्स, कैलिक्स के बाद कोरोला, कोरोला के बाद एंड्रोशियम, और सबसे अंदर क्या होता है, गाइनोशियम। तो हम इसी सीक्वेंस में लिखते हैं क्योंकि अभी हमें सिर्फ इन दोनों से मतलब है, तो हम इसको और इसको रब कर दे रहे हैं, ठीक है। एपिटेपलस क्या होता है, जब एंड्रोशियम किससे जुड़ा हो, पेरियन से। पेरियन की यूनिट क्या होती है, टेपल। तो हम इस तरीके से फ्लोरल फॉर्मूला का इस्तेमाल करके ये चीज डिनोट करते हैं। अगर ये सिंबल मिल जाए तो समझ जाना एंड्रोशियम किससे जुड़ा हुआ है, पेरियन से, जिसकी बेसिक यूनिट होती है टेपल, इसलिए इसको बोलते हैं एपिटेपलस कंडीशन या इसको बोलते हैं एपीफाइलस कंडीशन, ठीक है बच्चों। और नेक्स्ट चलते हैं, हम नेक्स्ट पढ़ेंगे कोहेजन ऑफ स्टेमन, ठीक है। कोहेजन मतलब सेम में जुड़ना, ठीक है, किसमें जुड़ना, सेम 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 चीज का एसोसिएशन होना। तो तीन, जैसे वहां पर दो पढ़ा एपीटेपलस और एपीपेटलस, यहाँ पर तीन कंडीशन पढ़ोगे। कितनी कंडीशन, तीन। एक होता है सिनैंड्रस, एक होता है सिनेंजिशियस और एक होता है एडेल्फस, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं सिनैंड्रस की। सिनैंड्रस का डायग्राम देखो दिख रहा है, यहाँ पर एक स्टेमन नहीं है बच्चों, बहुत सारे स्टेमन है। तो एक स्टेमन के दो एंथर है, बट क्या आप तुम डिस्टिंग्विश कर पा रहे हो कितने एंथर और कितने फिलामेंट? नहीं, क्योंकि सारे के सारे एंथर्स, जितने भी एंथर्स हैं, जितने भी फिलामेंट्स हैं, वो सारे के सारे आपस में इस कदर फ्यूज्ड हैं कि they are behaving as a single unit, as you can see in the diagram. तो सिनैंड्रस कंडीशन हम कब बोलते हैं? सिनैंड्रस कंडीशन हम बोलते हैं when all the stamens are fused together, are fused together. और ये कहां पर मिलता है बच्चों? ये मिलता है कुकुरबिट्स वाले ग्रुप में। फैमिली का नाम है कुकुरबिटेसी, ठीक है। सिंजिनिशियस कंडीशन में क्या होता है, आप देखो एंथर चिपके पड़े हैं बट फिलामेंट्स इनके आपस में चिपके हुए नहीं हैं। तो इसको हम बोलते हैं, ये कब हम बोलते हैं, जब एंथर्स फ्यूज्ड हो और फिलामेंट्स क्या होते हैं बच्चों, फिलामेंट्स फ्री होते हैं, as you can see in the diagram. ठीक है, as you can see in the diagram. या तो अगर अपना डायग्राम बनाना है तो ऐसे याद बना लेना, दो स्टेमेन्स बना करके दोनों के एंथर चिपका देना और फिलामेंट्स को मत चिपकाना। इस कंडीशन को सिनेंजिशियस कंडीशन बोलते हैं। और ये किसमें मिलता है बच्चों, ये मिलता है एस्टेरेसी में। एस्टेरेसी का एग्जाम्पल क्या होता है, सनफ्लावर, सनफ्लावर मैरीगोल्ड। जाकर के देख लो, इस तरीके का स्टेमेन दिखेगा तो वो क्या है, सिनेंजिशियस कंडीशन। मैरीगोल्ड तो सबको पता है, गेंदे का फूल, और जो फूल, और ये जो एस्टेरेसी है ना बच्चों, this is the most advanced family, most advanced family of dicot, सबसे एडवांस्ड फैमिली होती है डाइकॉट्स की। ठीक है, एडेल्फस क्या होता है, इसका जस्ट उल्टा। इसका जस्ट उल्टे का मतलब क्या है, यहाँ पर जो एंथर्स हैं, जो एंथर्स हैं वो क्या है, फ्री हैं, और सबकी जो डंडियाँ हैं, फिलामेंट्स हैं, वो क्या है, फ्री हैं। ठीक है, सॉरी फिलामेंट्स क्या है, फ्यूज्ड है। फिलामेंट्स क्या है बच्चों, फ्यूज्ड है, जस्ट इसका उल्टा। और यहाँ पर तुम पढ़ोगे तीन टाइप्स। ठीक है, सबसे पहले पढ़ेंगे हम monoadelphous condition. Monoadelphous condition, mono का मतलब क्या होता है बच्चों, मोनो का मतलब होता है एक। सारी की सारी जो डंडियाँ हैं वो आपस में चिपक करके they are behaving as a single film. Anther सारे के सारे अलग है, जैसे बुके बनाते हैं ना यार, बुके में फ्लावर सबके जुड़े हुए नहीं होते, बट डंडियाँ सबको नीचे से चिपका करके टेप लगा देते हैं, है ना। तो सिमिलरली होता क्या है, ये देखो ध्यान से देखना, जस्ट अ सेकेंड। ठीक है, यहाँ पर कुछ मैंने स्टेमन बनाए हैं। ये, ये सारे जो गोले गोले स्ट्रक्चर हैं ये क्या है, एंथर है, और ये सारे क्या है बच्चों, फिलामेंट है। ये सारे क्या है, फिलामेंट है। तो आप खुद देखो एंथर चिपके हुए नहीं है, बट फिलामेंट जा करके क्या कर रहे हैं, इनको और चिपका हुआ दिखाना चाहिए था। इस तरीके से इनका कलर इस्तेमाल करते हैं, हाँ थोड़ा सा पेन मोटा करते हैं और इनको थोड़ा और चिपकवाते हैं एक दूसरे से। ये देखो इस तरीके से ये चिपके हुए हैं, ठीक है, सारे फिलामेंट्स चिपके हुए दिखा दो, ठीक है। तो ये सारे के सारे फिलामेंट्स चिपक करके एक ही पॉइंट पर जाकर के मिल रहे हैं और ये जो एक्सिस बना रहे हैं ना बच्चों, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्टेमिनल ट्यूब। ये तो मैंने डायग्राम बनाया है बच्चों, आपको एक डायग्राम दिखाती हूँ, बहुत क्लियर हो जाएगा उससे। एक सेकेंड वेट करो बस। ये देखो, ये देखो, ये डायग्राम है, ठीक है, ये डायग्राम है। तो आप ये देखो, ये सारे के सारे गोले वाले स्ट्रक्चर क्या हैं, ब्लैक एंड व्हाइट ही डायग्राम मिला, सॉरी यार। ये सारे इस गोले के गोले स्ट्रक्चर क्या हैं, एंथर है, ठीक है। और इन सबकी डंडी देखो आपस में जुड़ी हुई है नीचे, और ये जुड़ करके एक ट्यूब बनाते हैं, इसको हम बोलते हैं स्टेमिनल ट्यूब। अकेला एक बंच बन रहा है, अकेला एक ट्यूब बन रहा है, ठीक है। तो जब सारे के सारे फिलामेंट्स मिल करके एक ट्यूब बना ले, एक बंच बना ले, उसको, उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, उस कंडीशन को हम बोलते हैं monoadelphous. So when filaments, when filaments join to form single bunch, ठीक है, उस कंडीशन को हम बोलते हैं मोनोएडल्फस। और बच्चों ऐसा आपने चाइना रोज में देखा होगा, किसमें देखा होगा, चाइना रोज में देखा होगा, ठीक है। दूसरा जो टाइप होता है एडल्फस में वो क्या होता है, डाई एडल्फस कंडीशन। ये एनसीईआरटी लिखती है, ठीक है। डाई एडल्फस में क्या होता है बच्चों, di stands for, di stands for two, di stands for two, two मतलब टू बंच मिलेगा, two bundles you will get. जैसे मान लो ये थैलेमस है, क्योंकि वर्ड्स थैलेमस पर अरेंज होते हैं, ये थैलेमस है, ठीक है। एक दो तीन, ये एंथर है, ये एंथर है, ये एंथर है। तो देखो एंथर फ्यूज नहीं है आपस में, एंथर क्या है, एंथर क्या है बच्चों, एंथर फ्री है, बट इनके जो फिलामेंट्स है आपस में, फिलामेंट्स क्या है, फिलामेंट्स आर फ्यूज्ड, ठीक है। और फिर दो ग्रुप्स का मतलब क्या है, दो यहाँ पर क्यों है, क्योंकि यहाँ पर तीन ने अपने आप को जोड़ करके एक बंच बना लिया है और यहाँ पर दो फिलामेंट्स ने अपने आप को जोड़ करके एक बंच बना लिया है। तो मैं इसको कैसे लिखूंगी, मैं इसको लिखूंगी ए थ्री और इसको क्या लिखूंगी ए टू। ये तीनों के फिलामेंट्स आपस में जुड़े हुए हैं तो ब्रैकेट के अंदर बंद कर दूंगी। ए यहाँ दोनों के फिलामेंट्स आपस में जुड़े हुए हैं तो इसको ब्रैकेट के अंदर बंद कर दूंगी। तो यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर एसोसिएशन की वजह से, जुड़ने की वजह से, किसके जुड़ने की वजह से, फिलामेंट्स के जुड़ने की वजह से दो ग्रुप्स मिल रहे हैं। ये तीन फिलामेंट्स एक साथ, ये दो फिलामेंट्स एक साथ। इसके लिए मैं आपको एक दिखाती हूँ एनसीईआरटी का, सॉरी एनसीईआरटी में तो डायग्राम ही नहीं है। यहाँ पर काउंट करो, one two three four five six seven eight nine, nine anther आपको दिखाई दे रहे हैं, बट नाइन डंडियां आपको नहीं दिखाई दे रही होंगी। क्यों? क्योंकि सारी की सारी डंडी आपस में फ्यूज होकर के एक बंच बना रही है, ठीक है। यहाँ पर आपको एक एंथर दिखाई दे रहा है जिसकी आपको एक पतली सी फिलामेंट ट्यूब दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर कितने एंथर हैं? ए नाइन स्टेमेंस हैं, पर वो आपस में क्या है? फ्यूज्ड हैं, तो एक बंच बना रहे हैं। यहाँ पर कितना है? अकेला एक, ठीक है। तो इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? इस कंडीशन को हम डाई एडेल्फस बोलते हैं। नाइन प्लस वन का एग्जाम्पल इसलिए लिखा हुआ है बच्चों क्योंकि आप ये ditto nine plus one condition किसमें पढ़ने वाले हो? फेबेसी फैमिली में पढ़ने वाले हो। किसमें पढ़ने वाले हो? फेबेसी फैमिली। फेबेसी फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है डाइएडेल्फस कंडीशन, और उसमें भी नौ एक साथ एक अकेला, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट एक होता है बच्चों पॉलीएडेल्फस। क्या होता है बच्चों? पॉलीएडेल्फस। तो पॉलीएडेल्फस आपको समझ में आ गया होगा। पॉली का मतलब मेनी बंच, पॉलीएडेल्फस मतलब बच्चों मेनी बंच। जैसे अभी हमने दो बंच बनाए, इस तरीके से जब बहुत सारे बंच हो, मेनी बंच, तो हम उसको क्या बोलते हैं? पॉलीएडेल्फस कंडीशन। और ये किस में मिलता है बच्चों? ये मिलता है सिट्रस, खट्टे फ्रूट्स वाले प्लांट्स में। ये किस में मिलता है? फेबेसी, ठीक है। और फेबेसी में भी कौन सा पढ़ा था हमने? नौ एक सात और एक अकेला, दो बंच मिल गए ना। यहाँ पर मेनी बंच में देखो, ये एग्जाम्पल आप देख सकते हो, ये देखो, ये देखो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः एक सात, इसको कैसे लिखोगे? ऐसे। फिर जितने मुझे दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो इसको कैसे लिखोगे? ए पाँच। फिर यहाँ पर एक दो तीन, तो क्या लिखोगे? ए तीन। फिर यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, तो इसको लिखोगे ए पाँच। जितने मुझे दिखाई दे रहे हैं उतने मैं आपको बता रही हूँ बच्चों, क्योंकि टू डी डायग्राम में ब्लैक एंड व्हाइट है, है ना। तो आप देखो यहाँ पर एक बंडल इसका बना, दूसरा बंडल इसका, तीसरा बंडल इसका, चौथा बंडल इसका, दो से ज्यादा को हम बोलेंगे पॉलीएडेल्फस, ऐसा मिलता है सिट्रस प्लांट्स में। तो हमने बच्चों कोहेजन भी देख लिया और एडेशन भी देख लिया, विथ एग्जाम्पल्स देख लिए हैं। एनसीईआरटी में एडेल्फस एक्सप्लेन्ड है बेटर तरीके से, but you should know the all the different types. फिर नेक्स्ट है बच्चों different length of the stamens, ठीक है। एनसीईआरटी ने different length of the stamens के बारे में बताया हुआ है और ये क्वेश्चन दो हज़ार तेरह या सोलह में आया भी हुआ था। ये वर्ड्स नहीं दिए हुए हैं बट क्वेश्चन पूछा था क्योंकि एग्जाम्पल्स दिया हुआ है एनसीईआरटी में। तो एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है कि स्टेमेंस की लेंथ वेरी करेंगी। स्टेमेंस की लेंथ वेरी क्यों करेंगी बच्चों? पेड़ की हाइट क्यों वेरी करती है, हमारी हाइट क्यों वेरी करती है, ठीक है। तो आप बोलोगे जेनेटिक्स होता है, ठीक है, बिल्कुल सही बोल रहे हो, वैसे तो जेनेटिक्स में भी आ जाएगा, बट सिंपल सा लॉजिक है यार। ये है हमारा स्टेमेन, ठीक है, ये है हमारा स्टेमेन और ये स्टेमेन की डंडी है। अगर फिलामेंट की लेंथ वेरी करेगी, if filament length will vary, will vary. तो ऑब्वियसली स्टेमन की लेंथ भी तो अलग हो जाएगी। Stamen length will also vary, stamen length will also vary. अब आप सोच रहे होगे कि मैं अलग-अलग फ्लावर में इनकी बात कर रही हूँ, नहीं, मैं within the same flower stamens की हाइट अलग हो सकती है। जैसे ये डायग्राम देखो, ये एक ही फ्लावर है, ठीक है, ये एक ही फ्लावर है, इनमें इन चारों की हाइट क्या है, बड़ी है, और इन दोनों की हाइट क्या है, छोटी है। तो ये छोटे बड़े क्यों है, इनमें स्टेमन फिलामेंट की लेंथ देखो कितनी बड़ी है, इनमें फिलामेंट की लेंथ क्या है, छोटी है। यहाँ पर भी देखो अंदर के दो क्या हैं, बड़े हैं, बाहर के दो क्या हैं बच्चों, छोटे हैं, है ना, बाहर के दो क्या हैं, छोटे हैं। तो इसी कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, देखो different length of the stamen. अब ध्यान से देखना, एक इसमें पढ़ोगे डाई डायनेमस और एक इसमें पढ़ोगे टेट्राडायनेमस, ठीक है। एक होता है डाई डायनेमस कंडीशन और एक होती है टेट्राडायनेमस कंडीशन। डाई डायनेमस कंडीशन को हम कैसे लिखते हैं, डाई डायनेमस कंडीशन को लिखते हैं ए टू प्लस टू। बाहर वाले दो क्या हैं, आउटर वन, अभी डायग्राम भी दिखाया था, शॉर्ट, देख लो, आउटर वन शॉर्ट, ठीक है, और अंदर वाले दो क्या हैं, एक सेकेंड, इनर लॉन्ग, ठीक है। टेट्राडायनेमस को हम कैसे लिखते हैं, ए टू प्लस फोर, बाहर के दो क्या हैं, छोटे, और अंदर के चार क्या हैं, बड़े। आपको डायग्राम भी दिखाते हैं बच्चा, ये देखो, ये देखो, ये किसका डायग्राम है, ये टेट्राडायनेमस का डायग्राम है, tetradynamous, this is tetradynamous flower, A two plus four. तो बाहर के दो देखो क्या हैं, छोटे हैं, और अंदर के जो चार हैं वो क्या हैं, बड़े हैं, ठीक है। ये है डाई डायनेमस, ठीक है, डाई डायनेमस। इनमें भी देखो फिलामेंट की लेंथ वेरी कर रही है तो स्टेमेन छोटा बड़ा है। इसको लिखते हैं ए टू प्लस टू। बाहर के, ये बाहर वाला है, बाहर के दोनों छोटे हैं, ये अंदर वाला है, अंदर के दोनों बड़े हैं, ठीक है। तो स्टेमन की लेंथ क्यों वेरी कर रही है बच्चों, स्टेमन की लेंथ वेरी कर रही है बिकॉज, बिकॉज हमारे फिलामेंट की लेंथ बच्चों वेरी कर रही है। अब इसका एग्जाम्पल भी लिख लो, which, which is, which is there in your NCERT, example of di सो एग्जाम्पल्स क्या है बच्चों? एग्जाम्पल्स तो उन्होंने सीधा सीधा लिखा हुआ है कि बच्चों स्टेमन की लेंथ किसमें वेरी करती है, बट हमने दो कंडीशन पढ़ी तो अलग अलग पढ़ेंगे। डाइडायनेमस में किसका कंडीशन आता है? ऑसिमम। ऑसिमम तुलसी का साइंटिफिक नाम है, तुलसी में इस तरीके का कंडीशन मिलता है। और दूसरा है सेल्विया, ठीक है, इनमें दो छोटे दो बड़े होते हैं, बाहर वाले दो छोटे अंदर वाले दो बड़े। टेट्राडायनेमस में आएगा मस्टर्ड, रेडिश, मस्टर्ड, रेडिश और टर्निप। इनमें क्या होता है बच्चों, इनके फ्लावर में दो बाहर की तरफ छोटे और अंदर वाले चार लंबे स्टेमेन्स होते हैं, ठीक है। So this was all about the androecium और the male reproductive part, that is जिसकी बेसिक यूनिट स्टेमन होती है बच्चों, जिसकी बेसिक यूनिट स्टेमन होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट की। फीमेल सेक्स ऑर्गन कह लो या तुम कह सकते हो female reproductive part, female reproductive part. और इसकी बेसिक यूनिट क्या होती है बच्चों? इसकी बेसिक यूनिट होती है कार्पल और पिस्टल, कार्पल और पिस्टल, ठीक है। कार्पल और पिस्टल का जो नंबर होता है वो वेरी कर सकता है, नंबर वेरी, ठीक है। जैसे स्टेमन एक दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, इनका भी नंबर वेरी कर सकता है। अगर नंबर एक है, मतलब एक ही कार्पल प्रेजेंट है, तो हम उसको बोलते हैं मोनोकार्पेलरी, मोनोकार्पेलरी, ठीक है। इसका सिंबल क्या होता है? जी। तो मोनोकार्पेलरी कंडीशन को हम लिखते हैं जी, नीचे वन, वन का मतलब है one carpel present, one carpel present, ठीक है। और अगर बहुत सारे कार्पल हैं, जैसे अगर इनका नंबर दो है, तो हम वर्ड क्या यूज करते हैं? बाय कार्पेलरी, बाय कार्पेलरी। अगर नंबर तीन है तब हम वर्ड क्या यूज करते हैं? ट्राई कार्पेलरी। या बहुत सारे हैं अनकाउंटेबल, तो नंबर अगर मैनी है, ठीक है, तो अब हम वर्ड क्या यूज करते हैं? मल्टी कार्पेलरी, मल्टी कार्पेलरी या पॉलीकार्पेलरी, पॉलीकार्पेलरी। तो अगर बहुत सारे हैं बच्चों, दो हैं, तीन हैं, चार हैं, पांच, अगर एक है तो फ्यूजन फ्री की बात नहीं करेंगे, बट एक से ज्यादा है तो हम फ्यूजन और फ्री की बात करेंगे। तो अगर कार्पल्स फ्यूज्ड हैं, इफ कार्पल्स आर फ्यूज्ड, तब हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं सिन कार्पस, और लिखते कैसे हैं इसको? जी एन ब्रैकेट बंद, ब्रैकेट बंद मतलब जुड़े हुए हैं। मान लो पांच कार्पल हैं, पांचों के पांचों फ्यूज्ड हैं, तो हम ब्रैकेट के अंदर बंद कर देंगे। और अगर कार्पल्स और अगर कार्पल्स फ्री हैं तब हम वर्ड यूज करते हैं एपोकार्पस। क्या वर्ड यूज करते हैं हम? एपोकार्पस। और इसको कैसे लिखते हैं? जी सिर्फ एन। मान लो पांच है, पांचों के पांचों फ्री हैं, तो मैं पांच लिख के छोड़ दूंगी, कोई ब्रैकेट नहीं लगाऊंगी। जैसे ये देखो एनसीईआरटी में ये एक डायग्राम ट्वेल्थ में भी मिलेगा बच्चों। ये क्या है? स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी। ये यहाँ पर गाइनोशियम का पार्ट दिखा रहे हैं जो हमने ऑलरेडी फ्लावर में बनाया हुआ है। यहाँ पर ये सिन कार्पस कंडीशन शो कर रहे हैं। देखो ये कार्पल्स आपस में क्या है, सारे के सारे फ्यूज्ड हैं। और यहाँ पर देखो एक दो तीन चार जितने जितने भी सारे कार्पल्स हैं ये क्या है, यहाँ पर फ्री हैं। तो ये डायग्राम आपको एपोकार्पस कंडीशन दिखा रहा है, सेकेंड वाला डायग्राम सिन कार्पस कंडीशन दिखा रहा है। ठीक है, तो फ्यूजन और फ्री हो सकते हैं, सिंबल्स भी हमने लिख लिए हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे बच्चों, अब ये देखो जो जैसे ये ओवरी है ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये स्टिग्मा, ये स्टाइल और ये ओवरी, ये तीन पार्ट्स होते हैं इसके। जहां पर पॉलन ग्रेन आकर के लैंड करता है ये स्टिग्मा, इसकी डंडी को क्या बोलते हैं, स्टाइल, और ये नीचे जो बल्बस स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं ओवरी। ओवरी के अंदर क्या होता है बच्चों, प्लेसेंटा, और प्लेसेंटा से जुड़े होते हैं ओव्यूल्स। तो ये जो ओव्यूल्स की अरेंजमेंट है ना ओवरी के अंदर, ठीक है, ये सब में अलग अलग हो सकती है। जैसे मटर, हम जब मटर छीलते हैं बच्चों, ठीक है, तो आपने देखा होगा उसकी सारी की सारी सीड्स एक लाइन पर, एक मार्जिन पर ऐसे अरेंज होती हैं। तो अगर वहां पर सीड्स लगी दैट मीन्स ओव्यूल्स ही वही होंगे, क्योंकि ओव्यूल से ही सीड बनते हैं, है ना। आप जब तो मटर में मार्जिनल होता है क्योंकि मार्जिन पे प्रेजेंट होती है। टमाटर कट करते हैं तो टमाटर में सारी की सारी बीज सेंटर पे लगी होती हैं, दैट मीन्स ओव्यूल्स भी सेंटर पर होगा। तो कहने का मतलब ये है कि ओव्यूल्स की जो अरेंजमेंट होती है वो अलग-अलग हो सकती है, ठीक है, ओवरी के अंदर। तो अब हम वही पढ़ने वाले हैं बच्चों कि ओव्यूल्स की अरेंजमेंट कितने टाइप्स की पॉसिबल है, और उस ओव्यूल्स की अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं बच्चों, प्लासेंटेशन। तो प्लासेंटेशन को क्या कैसे डिफाइन करेंगे, प्लासेंटेशन को डिफाइन करेंगे हम अरेंजमेंट ऑफ ओव्यूल इनसाइड या विद इन ओवरी। ठीक है, हमें पढ़ना है five types of placentation, five types of placentation, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे बच्चों मार्जिनल। ठीक है, क्या पढ़ेंगे हम, मार्जिनल। तो मार्जिनल में सबसे बढ़िया जो एग्जाम्पल है बच्चों, सबसे बढ़िया क्या एग्जाम्पल है, ये मटर। तो मटर इस तरीके का होता है, है ना, इस तरीके का होता है। तो इसमें क्या प्रेजेंट होती हैं, ये देखो ओव्यूल्स लाइन से एक तरफ अरेंज होती हैं, ये देखो, ये सारे के सारे क्या हैं? Ovules. So ovules are present at ridge, ridge या मार्जिन, ठीक है, रिज या मार्जिन ये लिखा हुआ है हमारी एनसीईआरटी में। इसीलिए ऐसे प्लेसेंटेशन को हम क्या बोलते हैं बच्चों? ऐसे प्लेसेंटेशन को हम बोलते हैं मार्जिनल प्लेसेंटेशन, ठीक है। ये क्या है? ये जो लाइन है ये क्या है? सारी की सारी मार्जिन, कॉर्नर, ठीक है। सब मटर का पॉट देखा है, सब मटर छीलते होंगे घर में, तो सबको पता है कि किस तरीके से अरेंजमेंट होती है, उसको हम बोलते हैं मार्जिनल, ठीक है। और ये क्या है बच्चों? ये, ये ओवरी है, तो आपको कितने चैम्बर दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर? एक ही चैम्बर में सारे के सारे ओव्यूल्स होते हैं। तो जब एक ही चैम्बर ओवरी हो तो हम उसको बोलते हैं यूनिलॉक्यूलर ओवरी, ठीक है। यूनी का मतलब क्या होता है? यूनी का मतलब होता है वन। और जब हम मटर छीलते हैं बच्चों, तो जब हम मटर में एक लाइन होती है, ठीक है, उसी लाइन का इस्तेमाल करके हम मटर को ऐसे तोड़ देते हैं, मतलब छील देते हैं, तो आपको एक रो इधर नजर आती है और एक रो इधर नजर आती है, है ना। इसीलिए हमारी एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है कि जो पी के ओव्यूल्स होते हैं, मार्जिनल का एग्जाम्पल पी है बच्चों, ठीक है, तो जो पी में जो ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ovules are borne on ridge, मतलब मार्जिन, और कितनी रोज बनती हैं? They form two rows, they form two rows. और एनसीईआरटी में एक वेंट्रल सूचर वर्ड का भी इस्तेमाल है, ये जो है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों? वेंट्रल सूचर, ठीक है। तो ये हमारा हो गया मार्जिनल प्लेसेंटेशन। दूसरा प्लेसेंटेशन क्या होता है बच्चों? Parietal. P for parietal and P for periphery. तो कैसे याद रखोगे कि जो ओव्यूल्स होते हैं, जो ओव्यूल्स होते हैं, they are born at, they are born at periphery, they are born at periphery. इसका एग्जाम्पल आपने याद रखना है मस्टर्ड, मस्टर्ड एंड आर्जीमोन, ठीक है। अब डायग्राम ड्रॉ करते हैं तो बेटर क्लियर होगा, ठीक है। तो ये देखो, ये है ओवरी, ठीक है। अब होता क्या है, ये है प्लेसेंटा, तो प्लेसेंटा कहाँ है? पेरीफेरी पर, तो ऑब्वियसली ओव्यूल्स भी कहाँ होंगे? पेरीफेरी पर, ठीक है। तो ये देखो ovules, ovules present at periphery. तो आप खुद देखो बच्चों, अंदर आपको कितना चैम्बर दिखाई दे रहा है? एक चैम्बर। तो इसमें भी कितने लॉक्यूल्स हैं? एक लॉक्यूल। तो इसको भी हम क्या बोलेंगे? यूनिलॉक्यूलर ओवरी। लॉक्यूल्स का मतलब होता है चैम्बर, घर। यूनी का मतलब वन, एक ही ओवरी है, उसी के अंदर सारे ओव्यूल्स प्रेजेंट है, तो यूनिलॉक्यूलर। बट एनसीईआरटी में एक और चीज लिखी हुई है कि जैसे मस्टर्ड प्लांट है, मस्टर्ड प्लांट में क्या होता है बच्चों? फॉल्स सेप्टा बन जाता है, फॉल्स सेप्टा जिसको हम क्या बोलते हैं? रेप्लम।
रेपलम प्रेजेंट, तो ovary become, ovary become bilocular, ovary become bilocular. ये कैसे? ये देखो, ये हमारी ओवरी है मस्टर्ड फ्लावर की, ठीक है। इसमें भी ओव्यूल्स कहाँ पर मिल रहे हैं? ओव्यूल्स मिलेंगे पेरीफेरी पर, ठीक है। होता क्या है, यहाँ पर बीच में एक फॉल्स दीवार, फॉल्स सेप्टा बन जाती है, इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों? रेपलम। और रेपलम के बनने की वजह से ओवरी डिवाइड हो गई दो भाग में, तो यहाँ पर कितने चैम्बर ओवरी हो गई बच्चों? बाइलॉक्यूलर। तो वैसे तो पेराइटल प्लासेंटेशन में यूनिलॉक्यूलर ओवरी होती है, बट कुछ ऐसे प्लांट्स हैं फॉर एग्जांपल मस्टर्ड, इसमें फॉल्स सेप्टा बनने की वजह से दो ओवरी, दो चैम्बर्स मिलते हैं। तो रेपलम कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है बच्चों मस्टर्ड का। मस्टर्ड की फैमिली ब्रासिकेसी होती है। कौन सी फैमिली होती है बच्चों? ब्रासिकेसी फैमिली। तो ब्रासिकेसी फैमिली का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ब्रासिकेसी फैमिली, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्या? नेक्स्ट हम पढ़ेंगे एक्साइल। क्या पढ़ेंगे बच्चों? एक्साइल। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे एक्साइल, ठीक है। तीसरा प्रेजेंटेशन एक्साइल कह सकते हो या इसको सेंट्रल प्लासेंटेशन बोलते हो, सेंट्रल प्लासेंटेशन। तो इसको सेंट्रल प्लासेंटेशन क्यों बोलते होंगे बच्चों? क्योंकि ओव्यूल्स कहाँ प्रेजेंट होती है? ओव्यूल्स प्रेजेंट होती है सेंटर में, ठीक है। ये देखो, ये है ओव्यूल्स, ये सारी की सारी क्या है? ओव्यूल्स। और इनमें प्रेजेंट होता है बच्चों सेप्टा। क्या प्रेजेंट होता है? Septa. So you can see this is what septa is present. Septa present होने की वजह से एक दो तीन चार पांच, पांच भाग में ओवरी डिवाइड हो चुका है, इसलिए ऐसे ओवरी को हम क्या बोलते हैं? मल्टी लॉक्यूलर ओवरी, ठीक है। सेप्टा अगर प्रेजेंट है तो ओवरी चैम्बर्स में डिवाइड हो जाती है, बहुत सारे चैम्बर्स बन सकते हैं, तो मल्टी लॉक्यूलर ओवरी, ठीक है। तो सेंट्रल प्लासेंटेशन है, क्यों? क्योंकि ovules are born at centre, ठीक है। और इसमें क्या प्रेजेंट है बच्चों? सेप्टा प्रेजेंट। जैसे नींबू, अ, कट करते हो आप तो उसमें आपने देखा होगा बीज सारी की सारी मिडिल में होती है। बैंगन हो गया, अ, ब्रिंजल हो गया, टमाटर हो गया, सब में कैसा प्लेसेंटेशन होता है बच्चों? एक्साइल प्लासेंटेशन होता है। कैसा प्लासेंटेशन होता है? एक्साइल। तो इसका एग्जाम्पल लिख लो, टमाटर हो गया, टोमेटो, ठीक है, लेमन, ब्रिंजल, China rose etcetera. तो टमाटर तो सबने देखा होगा ना बच्चों, अब देखना ही खा, खाना ही नहीं है, सीधे कट करोगे तो देखना उसमें ओव्यूल्स किस तरीके से प्लेस्ड होते हैं, ठीक है। तो this is axile placentation. Next है हमारा फ्री सेंट्रल। तो सेंट्रल और फ्री सेंट्रल में फर्क क्या है बच्चों? सेंट्रल भी बीच में होता है, फ्री सेंट्रल भी बीच में होता है। सेंट्रल में सेप्टा प्रेजेंट होता है, इसमें सेप्टा एब्सेंट होता है। सेप्टा क्या होता है? एब्सेंट। तो अगर मैं डायग्राम ड्रॉ करूं, एक ये देखो, ये डायग्राम है, ये ओवरी का डायग्राम है, है ना, ये उसकी ओवरी है। तो यहाँ पर भी ओव्यूल सेंटर पर ही है, पर जो फर्क है यहाँ पर देखो कोई सेप्टा नहीं है। तो कितनी चैम्बर ओवरी है? एक। तो इसको हम क्या बोलेंगे? यूनिलॉक्यूलर ओवरी, ठीक है। Septa absent, ovules present at centre. और ये किसमें मिलता है बच्चों? ये मिलता है डायएंथस एंड प्रिमरोज, ये इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है बेसल प्लासेंटेशन। बेसल प्लासेंटेशन क्या होता है बच्चों? ये देखो, ये है ओवरी, ठीक है। बेसल मतलब बेस, तो ये ओवरी के बेस पे प्लासेंटा प्रेजेंट है और वहीं से ओव्यूल बियर करता है, ठीक है। तो ये क्या है? ओव्यूल, ठीक है। कहाँ से निकल रहा है? बेस से। तो इसको लिखोगे arise from base from the ovary, ovule arise from base of the ovary, ठीक है, बेस ऑफ द ओवरी। और ये किसमें मिलता है बच्चों? ये मिलता है पोएसी। पोएसी सबसे एडवांस्ड फैमिली है मोनोकॉट की, most advanced family of, most advanced family of monocots. और एस्टरेसी, एस्टरेसी मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है, सबसे एडवांस फैमिली है डाइकॉट्स की। और एस्टरेसी में कौन आता है? मैरीगोल्ड और सनफ्लावर ऑलरेडी बता रखा है। तो एनसीईआरटी में बेसल का एग्जाम्पल मैरीगोल्ड और सनफ्लावर ही दे रखे हैं, मैरीगोल्ड एंड सनफ्लावर। तो अगर ये एडवांस्ड फैमिली में है तो यहाँ से इसको रिलेट करना है कि सबसे ज्यादा एडवांस प्लासेंटेशन भी है, ठीक है। और यहाँ पर चैम्बर कितनी है ओवरी की? एक ही दिखाई दे रही है, that means this is also unilocular ovary. तो ये है बच्चों पांच तरीके के प्लासेंटेशन। प्लासेंटेशन में हम ओव्यूल्स की पोजीशंस देखते हैं, साइड में हो मार्जिनल, बीच में हो सेंट्रल, अगर सेप्टा प्रेजेंट है तो सेंट्रल या एक्साइल, सेप्टा नहीं है तो फ्री सेंट्रल, बेस से निकल रहे हैं तो बेसल, पेरीफेरी में है तो पराइटल, ठीक है। With examples we have taken. अच्छा, यहाँ पर एग्जाम्पल्स नहीं लिखा था, लिख लेना। सिनकार्पस का एग्जाम्पल होता है बच्चों चाइना रोज, गुड़हल में देखा होगा, ठीक है, और होता है पापावर, ये ट्वेल्थ का एग्जाम्पल है, पापावर सोमनीफेरम। एपोकार्पस में लोटस, रोज सबने देखा होगा, कार्पस जुड़े हुए नहीं होते। और इलेवेंथ ट्वेल्थ में एक और चीज लिखी हुई है मिशेलिया, क्योंकि ये टॉपिक ट्वेल्थ में भी पढ़ोगे, ठीक है, तो ये याद रखना है आपने। So this was all about essential and non essential whorl बच्चों। ये डायग्राम एनसीईआरटी के हैं, समटाइम्स what happens, सीधा का सीधा डायग्राम उठा करके पूछ देते हैं। अच्छा, ये सारा तुम्हें ये, ये, ये ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ ओवरी है, बट ये जो मटर का दिखा हुआ है ना, this is longitudinal section of ovary, ठीक है। अगर मार्जिनल प्लेसेंटेशन आपको ट्रांसवर्स सेक्शन में दिखाना है तो इस तरीके से दिखता है, ठीक है। ये देखो ओव्यूल्स कहाँ पर प्रेजेंट है, मार्जिन्स पर। This is the TS of ovary. मटर का फ्लावर समझ लो, मटर के फ्लावर का ट्रांसवर्स सेक्शन है ओवरी का, showing marginal placentation, showing marginal placentation. तो यही याद रखना बच्चों, या डायग्राम में ऐड कर लेना या एनसीईआरटी के डायग्राम में, ठीक है। सो यस बच्चों, this was all for today lecture. हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे जहां पर हम इसमें सीड, फ्रूट और फैमिली के बारे में बात करेंगे। सो यस, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye and take care.